हेलो ट्रेडर्स, मदरसन सुमी को आज के दिन हमने सेलेक्ट करके रखा हुआ है, हमें इसको ट्रेड करना है एंड price अपनी जिस जगह पर है, उम्मीद कम है कि ये जो ब्लैक वाली कैंडल बन रही है price इसके नीचे निकले, बिकॉज ये एक सपोर्टिव एरिया है। तो मदरसन सुमी के अंदर हम अपनी पोजीशन बनाना चाहते हैं बाई साइड की तरफ। सो यहाँ पर कुछ एक चीज़ें हैं, लाइक कन्फ्यूज़न है कि price अगर अपसाइड की तरफ नहीं, क्योंकि नहीं गिरेगा ये तो क्लियर है, गिरना नहीं चाहिए स्टॉक को, लेकिन ऊपर जाने में थोड़ा बहुत कंफ्यूजन यहाँ पर हो रहा है, डाउट है कि price अपसाइड की तरफ अगर मूव नहीं किया तो हो सकता है ये साइडवे मूव में हमें फंसा दे आज के दिन के लिए। वॉल्यूम्स भी अगर हम यहाँ पर देखते हैं तो ठीक ठाक ही Volume है। दस बजे पर जो कैंडल आई है तो उम्मीद कम है कि दस बजे के नीचे price को बड़ा मूव दिखा है हमें। तो चलिए काम करते हैं, यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, क्वांटिटीज़ लगाते हैं, लगभग छः हज़ार क्वांटिटीज़ निकल के आई हैं, तो छः हज़ार क्वांटिटीज़ पुटअप करेंगे हम। और जो price है हमारा one double two point seven zero इसी जगह पर, तो हो सकता है कि यही जहाँ से हम लोग बाई करें यही एरिया हमारा आज का बॉटम बन जाए। सो ऑर्डर एग्जीक्यूट करते हैं, क्लियर, ठीक है। सो ऑर्डर हम लोग यहाँ पर अपना एग्जीक्यूट कर चुके हैं एंड परफेक्ट, सही है। सिक्स थाउजेंड क्वान्टिटीज़ यहाँ पर लग चुकी है हमारी। और अब देखते हैं <laughs> अगर दिन अच्छा रहा तो एक अच्छा मूव हमें मदरसन सुमी दिखा करके जा सकता है। सो थैंक्स एंड अगर वीडियो अच्छा लगता है तो ज़रूर से ज़रूर इसको लाइक कीजिएगा, चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं अपना ये आज की analysis video. Hello and welcome to the studio traders. Motherson Sumi को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं एंड बाई साइड में इसकी अपनी पोजीशंस तो चल ही रही हैं एंड इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है दो हज़ार एक सौ रुपये के आसपास का प्रॉफिट हमारा चल रहा है। ट्रेड बुक भी ओपन कर लेते हैं यहाँ से। ओके, तो हम लोग लॉगिन कर चुके हैं एंड यहाँ पर अपनी पोजीशन बुक में आप देख सकते हो थ्री थाउजेंड के अराउंड, अच्छा मूवमेंट्स हुई हैं इसमें, थ्री थाउजेंड के अराउंड अपना प्रॉफिट चल रहा है, टू थाउजेंड फोर हंड्रेड के अराउंड चल रहा है। एंड अपनी ऑर्डर बुक ओपन करते हैं। सो ऑर्डर बुक में आप देख सकते हो सिक्स थाउजेंड क्वान्टिटीज़ हैं अपनी and one two two seven zero पर अपनी क्वान्टिटीज़ एग्जीक्यूटेड हैं सारी की सारी, और one two two one five पर पेंडिंग ऑर्डर पड़ा हुआ है स्टॉप लॉस का हमारा। सो लगभग जीरो पॉइंट फाइव फाइव पैसे का, पचास पैसे के आसपास का अपना स्टॉप लॉस है, तीन हज़ार, तीन हज़ार तीन सौ रुपये के आसपास का स्टॉप लॉस है और प्रॉफिट्स टू थाउजेंड वन हंड्रेड के चल रहे हैं। बहुत कोई बहुत बड़ा मूवमेंट नहीं है, हालांकि साइडवे मूव में ही हम इसको काउंट करेंगे, लेकिन एक्सपेक्टेड है कि price जिस लेवल को ब्रेक करके नीचे की तरफ गिरा है, अब अगर इसके अंदर रिकवरी आती है तो कम से कम one twenty four point nine five ये एक ऐसा लेवल होना चाहिए जहां पर price जा करके रेजिस्ट हो, क्योंकि इसके पहले के कोई भी ऐसे लेवल नहीं जहां पर price हमारा जाने के बाद में रिजेक्शन दिखाए, बिकॉज ये हमारा एक सपोर्ट एरिया है। अप मूव में अगर price जाता है तो one twenty four point nine five यही इसका आज का टारगेट लेवल होगा। अभी देखिए price फिर से हमारा एक सपोर्ट एरिया पर आ गया है, एक सपोर्ट जोन पर आ गया है, तो बहुत मुश्किल है price का हमारी इस कैंडल का लो ब्रेक कर देना। मैं जब यहाँ पर जो price ने अपने एक सपोर्ट्स फॉर्म किए, कुछ सपोर्ट्स फॉर्म किए हैं, मुश्किल होगा price का हमारे ही सपोर्ट्स ब्रेक कर देना। हालांकि जो मूव है ये अभी हमने कहा कि अप साइड की तरफ के एक्सपेक्टेड हैं एंड लोज ब्रेक नहीं करने चाहिए मार्केट को। इस वक्त का जो प्रॉफिट तो तीन सौ रुपये के करीब आ चुका है। <laughs> सिक्स हंड्रेड चलिए प्रॉफिट कम ज़्यादा और उसको होने देंगे। एंड स्टॉप लॉस यहाँ पर अपना लगा हुआ है, अभी हमने बताया है आपको। वेट करेंगे यहाँ के लेवल्स के लिए। जब आप इसको और देखोगे डे टाइम फ्रेम के लेवल पर देखोगे तो ये देखिए एक डाउन साइड के जो मूव है ना वो इस एक कैंडल के बाद से रुक से गए हैं। आप देख रहे हो टेंथ ऑफ अगस्त की कैंडल है, इसके बाद से फिर price हमारा नीचे नहीं गया है, इसके मूव अप साइड की तरफ क्या आए हैं, है ना। और यहाँ से ये वाली जो अपनी ब्लैक कैंडल है ये एक सपोर्ट एरिया बन जाता है, ये वाली जो ब्लैक कैंडल, क्योंकि क्या हुआ ना price अप साइड की तरफ गया है और अप में मूव कर देने के बाद में फिर सीधे नीचे की तरफ गिर गया, एक अप और फिर से डाउन मूव। इस कैंडल का हाई ब्रेक करके price सीधे हमारा अप साइड की तरफ गया। अब आज ही price हमारा, क्योंकि इस ब्लैक वाली कैंडल से सपोर्ट लेकर के price ऊपर गया था और आज भी जो हमको price मिला है ना एग्जैक्ट इसी लेवल से। आप ये देखो, ये जो कलर है ना हम इसको कर देते हैं ब्लैक कर देते हैं, चलिए। और अब देखिए चल के कि इस ब्लैक वाली लाइन पर हुआ क्या है। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर आ जाते हैं, यहाँ पर देखिए price ने एग्जैक्ट उसी लेवल से हमारा सपोर्ट डिफाइन किया है और यहीं से हमने अपने एंट्रीज के कंफर्मेशंस लिए। ओके, क्लैरिफिकेशंस थी एंड अभी भी इसके अंदर काफ़ी सारे जो बाइंग के ऑर्डर है हमारे ये एग्जीक्यूट नहीं हुए हैं। हमारे ऑर्डर एग्जीक्यूट हो चुके हैं बट जो स्टॉक है इसके अंदर भी हमें नहीं लग रहा है कि बाइंग के ऑर्डर्स हमारे एग्जीक्यूट हुए हैं सारे के सारे। तो काफ़ी सारे बाइंग के ऑर्डर पड़े हुए हैं एंड मूवमेंट इस वजह से ही हम कह सकते हैं कि अप साइड के एक्सपेक्टेड हैं क्योंकि price हमारा एक सपोर्ट एरियाज पर है। और दूसरी चीज़, price हमारे काफ़ी स्पीड में नीचे की तरफ भी गिरा है। आइडियल कंडीशन में तो ऐसा होता है कि price जब इतना ज़्यादा हमारा चल जाता है ना तो हम इसको ट्रेड करते नहीं हैं, लेकिन जब price हमको इस लेवल पर मिलता है और कंफर्मेशन जब इस तरह की होती है तो हम ट्रेड कर लेते हैं। हालांकि ये वाला जो ट्रेड होता है ये एक रिकवरी ट्रेड होगा हमारा, price यहाँ से रिकवर करने की कोशिश करेगा लगभग दो परसेंट के मूव के साथ। वेट करते हैं, देखते हैं क्या किस तरह का मोमेंटम होता है। एंड प्रॉफिट्स तो देखिए फिर से थ्री हंड्रेड और सिक्स हंड्रेड पर आ गए, तो अभी वापस हम लोग वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड पर रुके हुए हैं। सो एक, एक स्पाइक, एक स्पाइक और मदरसन सुमी के अंदर आप देखोगे टारगेट कंप्लीट होते हुए। ओके, कोई बड़ा मूव होता है या हम इसके अंदर कोई action लेते हैं तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। ट्रेडर्स, ये जो गलती हमने आज के दिन की है ना, कुछ भी करिएगा बट ये गलती मत कीजिएगा। इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारी चीज़ें से मतलब ये कि कोई भी एक ट्रेड एग्जीक्यूट करना है तो उससे पहले हमें कुछ देख लेना चाहिए, कुछ एक पॉइंट्स देख लेने चाहिए कि कब हमें कौन सा स्टॉक ट्रेड नहीं करना होता है और कब ट्रेड करना होता है। हमें मालूम है ये चीज़ हम एक stocks ट्रेड नहीं करने, लेकिन फिर भी देखिए हमने वो वाली गलती की। दो चीज़ें ऐसी हैं जो कि आप अपने दिमाग में बैठा सकते हो आज की ट्रेड से। अगर हम एग्जाम्पल लेने की कोशिश करें तो सबसे पहली चीज़ कि कोई भी स्टॉक जब आपका मूव कर चुका हो, देखने से क्या लग रहा है आपको, इस स्टॉक के मोमेंटम्स की स्ट्रेंथ क्या होती है एक नॉर्मल डेज में।
एनएससी भी कुछ डेटा प्रोवाइड कर दी जिससे कि हम एवरेज रनिंग रेशियो निकाल सकते हैं किसी भी स्टॉक का, जो कि हेल्प करती है ट्रेड एग्जीक्यूशन में। वो तो नहीं ही करते हैं, लेकिन कोई भी स्टॉक ट्रेड कर रहे हैं तो उससे पहले थोड़ा सा पाँच छः दस या पंद्रह दिन का एक नॉर्मल एक मूव देख लेना पड़ता है, मूव चेक कर लेते हैं हम कि स्टॉक एक्चुअली चलता कितना है। इसके बाद आज की जो वॉल्यूम्स होती हैं और आज के रेशियो के अकॉर्डिंग हमें ये निकालना पड़ता है कि ये स्टॉक कितना चल चुका है हमारे ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले। उस स्टॉक को हम ट्रेड नहीं करते। इन अ सिंपल लैंग्वेज कि कोई भी स्टॉक जब आपको लग रहा है ट्रेड एग्जीक्यूट करने से पहले कि ये गिर चुका है, एक सफिशिएंट मूव हो चुका है, या फिर सिर्फ गिरा ही नहीं ये अप में भी जा चुका है, तो ऐसे स्टॉक को ट्रेड नहीं करना चाहिए, नहीं करना चाहिए, नहीं करना चाहिए। ये हमारी गलती है जो हम ऐसे स्टॉक को ट्रेड कर रहे हैं। आप ये गलती मत करना, ऐसा स्टॉक ट्रेड मत करना। इससे पहले भी देखिए हमने एक स्टॉक को ट्रेड किया था जो कि वो ऑलरेडी चल चुका था, फिर भी हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया और उसके अंदर हमें टारगेट मिला था। और आज भी हमने यही सोच करके ट्रेड एग्जीक्यूट किया कि हमें टारगेट्स मिलेंगे, बट नहीं हुआ। हम यही चीज़ मना करते हैं कि इस तरह से ट्रेड एग्जीक्यूट मत करो। आपने तो ट्रेड एग्जीक्यूट किया है, हम क्यों ना करें, हमें बताइए। इसलिए मना करते हैं। स्टॉक ज़्यादा चल चुका है, एक्सपेक्टेशन ऐसे stocks की ज़्यादा होती है कि साइडवे हो जाएगा, इसलिए मना करते हैं कि ऐसा स्टॉक ट्रेड नहीं करना चाहिए। ट्रेड करना है बट ये रिस्की हो जाता है। अगर रिस्क लेने की कैपेसिटी है आपके अंदर तो आप रिस्क लो, तो ट्रेड एग्जीक्यूट करो, वरना इससे अच्छा वो स्टॉक होगा जो कि चला नहीं है ना, कुछ ना कुछ तो मूव करेगा, तो उसकी जो कैपेसिटी है, उसका जो कैश है वो अपने पास आएगा। तो इसलिए वो स्टॉक ट्रेड करिए जो कि चला नहीं है और जो चल चुका है स्टॉक, वो ट्रेड स्टॉक मत कीजिए, मत कीजिए वो स्टॉक ट्रेड। दूसरी चीज़, जब हमें इस ये बात मालूम है फिर भी हमने इस स्टॉक को ट्रेड किया है ना, हमें मालूम है इस स्टॉक ने एक अच्छा मूव दिखा दिया, फिर भी हमने ट्रेड एग्जीक्यूट किया। तो दो चीज़ें हैं देखिए, एक तो मालूम होते हुए भी गलती कर रहे हैं। अब हम कुछ वो तो है नहीं कि भगवान टाइप जो बोल दिया है बस हम हम भी खुद भी उसको फॉलो कर रहे हैं, खुद भी हम गलतियां करते हैं और इन गलतियों से जो चीज़ हम सीख रहे हैं वही कोशिश करते हैं कि यही जो एक्सपीरियंस हम कर रहे हैं लॉस करके वही चीज़ आप बिना लॉस करे सीख जाओ। लेकिन जब तक आप लॉस नहीं करोगे तब तक सीखोगे नहीं, ये तो सत्य है, ये तो सच बात है। खुद जब तक आप नहीं गड्ढे में गिरोगे तब तक आप नहीं सीख सीख ही नहीं सकते। अगर हम कोई भी चीज़ आपको बार बार बता रहे हैं, हम आपसे बार बार बोल रहे हैं कि price को अगर एनालाइज करना है, रीड करना है, ऐसे करो, पहले दो टाइम फ्रेम अपने डिफाइन कर लो, वहीं पर ये trading एग्जीक्यूट करो। एक होगा आपका हायर टाइम फ्रेम, एक होगा lower time frame. Higher time frame पर आपको अपने जो भी टाइम फ्रेम्स फिक्स करने हैं, डेली करना है, फोर आवर करना है, वन आवर करना है, टू आवर करना है, थर्टी मिनट्स करना है, जो करना है करो, वो हायर टाइम फ्रेम होगा। लोअर टाइम फ्रेम आपको क्या लगता है, fifty minutes, ten minute, five minute, three minute, one minute, जो भी लगता है वो करो। दो पार्ट्स में डिवाइड कर दो इसको, तब ट्रेड एग्जीक्यूट करो।
इस तरह से काम होगा। कोई बात नहीं, अभी भी जो हम इसके अंदर हैं कुछ पोजीशन बुक दो हज़ार सात सौ रुपये के आसपास प्रॉफिट में, कोई प्रॉफिट नहीं, इसमें से हमारा साढ़े साढ़े तीन सौ, चार सौ रुपये की ब्रोकरेज कटेगी, चौबीस पच्चीस रुपये आएंगे अगर हम अभी प्रॉफिट बुक कर लेते हैं तो। लीजिए चार सौ और कम हो गए। <laughs> चलिए प्रॉफिट्स बुक करते हैं यहाँ पर। अब कुछ कोई बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन हमको है नहीं, क्योंकि मार्केट भी अब क्लोज होने वाली है। कितनी कैंडल्स बची हैं? एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छः कैंडल्स बची हैं, मतलब आधे घंटे का समय और है। कुछ नहीं, अब वेट करना अब हमें अच्छा नहीं लग रहा है, अब हम यहाँ से बाहर ही निकलेंगे। हालांकि लेवल अच्छा था ट्रेड एग्जीक्यूट करने का, हमारे जो डे टाइम फ्रेम का लेवल था कहीं इस एक जगह पर, वहीं से price के अंदर एक सपोर्टिव एरिया हमें समझ में आया जहाँ से हमने अपना ही ट्रेड एग्जीक्यूट किया। साइड वे मार्केट में भी फंस रहे हैं तो एक सही रेंज से अगर हम फंसते हैं ना तो हमें लॉस नहीं होगा, लेकिन अगर इन बिटवीन रेंज से फंस के price ऊपर नीचे ऊपर नीचे ब्रेकआउट करेगा, आप चले जाओगे, आप चले जाओगे, स्टॉप लॉस जाएगा आपका। यहाँ पर हम लोग अपना जो स्टॉप लॉस है उसको कैंसिल करते हैं, stop loss order cancelled and अब प्रॉफिट्स 2700 चल रहे हैं और price कितना चल रहा है हमारा one twenty three twenty three point one five. Copy square of N S C paste. एक सौ तेईस रुपये पंद्रह पैसे पर ऑर्डर हमने लगाया है अपना, एक सौ तेईस रुपये पंद्रह पैसे पर। ये धीरे धीरे करके प्राइसेस निकलते हैं। अभी तो एक भी ऑर्डर हमारा निकला नहीं, एक भी क्वांटिटीज़ नहीं निकली, सिक्स थाउजेंड क्वांटिटीज सारी की सारी पड़ी हुई हैं। हड़बड़ी नहीं किसी भी चीज़ की, आराम से। दो चार पॉइंट का लॉस होगा, लॉस भी कर लेंगे, बट आराम से। एक सौ तेईस रुपये पंद्रह पैसे क्या है ये आज का, शायद हमको लग रहा है वन इस टू वन ही हम कहेंगे इसको, वन इस टू वन भी नहीं है। तीन सौ रुपये और होता तब ये वन इस टू वन होता अपना। देखिए price हमारा एक सौ तेईस पंद्रह पर जा रहा है, बट ऑर्डर एग्जीक्यूट नहीं हो रहा है। ये लीजिए निकल गया, सारे ऑर्डर निकल गए। तो जितनी भी क्वांटिटीज़ थी हमारी सारी की सारी 123.15 पर हमने निकाल दी हैं। एंड ओवरऑल जो हमारा आज का प्रॉफिट है 2700 के अराउंड का प्रॉफिट है। एंड ऑर्डर बुक में सारी क्वांटिटीज़ हमारी देखिए निकल चुकी 123.15 और एग्जीक्यूटेड price हमारा है 123.15 का। स्टॉप लॉस कैंसिल कर दिया है एंड कोई भी ऑर्डर अपने पास अब बचा नहीं, सारे के सारे ऑर्डर निकल चुके हैं। सो पोजिशन बुक 2700, ठीक है, कोई बात नहीं। price अभी तो ऊपर जा रहा है, जाने दीजिए, कहीं अब कहीं मोमेंटम होगा नहीं इसके अंदर, ये ऐसे ही बंद हो जाएगा धीरे धीरे करके। ये आप देख ही रहो कि कितनी गिर गई थी, कितनी कम वॉल्यूम्स हो गई थी। ये, ये वाली हटा दी, ये देखिए, एक तो यहाँ पर कुछ स्पार्कनेस दिखी थी, ये वाली, और कुछ स्पार्किंग्स यहाँ पर थी। इसके बाद में जो ये कैंडल्स हैं सपोर्टिव एरियाज बने, price ने ब्रेकआउट दिखाया, Volume के साथ price हमारा नीचे की तरफ गिर गया। अब फिर से देखिए यहाँ पर कोई बड़ा मोमेंटम अगर चाहिए होता है ना तो हमें वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट देखने को मिलते हैं, या तो यहाँ पे या फिर नीचे। तो price एक तरह से हमारा रेंज बाउंड हो गया। ये शायद ये ड्राइंग जो भी अपनी की शायद समझने में थोड़ी सी मुश्किल हो। यहाँ पर देखिए Volume स्पाइक आई ना, Volume आई अच्छी, price एक रेंज में था, एक अच्छी Volume के साथ price ने नीचे की तरफ ब्रेकआउट किया और जितने भी सेलिंग के ऑर्डर थे सारे के सारे एग्जीक्यूट हुए यहाँ पर। और फिर से देखिए price हमारा साइड भी हो गया। उम्मीद ये थी कि price अगेन हमारा सेम लेवल पर जा सकता है। सेम लेवल मतलब कौन सा, जहां से price हमारा नीचे की तरफ गिरा था। याद है शुरुआत में सुबह हमने क्या बोला था कि 915 के कम से कम लो तक हमारा price जाना चाहिए यहाँ तक, तो एक अच्छा प्रॉफिट देखने को मिल जाता। और यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट भी होने थे, बट कुछ हुआ नहीं, Volume पूरी फ्लैट हो गई तो और साइड ही हो गया, तो कुछ भी नहीं कर सकते इसके अंदर। वरना मॉर्निंग में जिस तरह की वॉल्यूम्स आई थी हमें लग रहा था कि डेढ़ या दो परसेंट का मोमेंटम कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। कोई बात नहीं, ठीक है। सो आज के वीडियो हम लोग यहीं पर खत्म करते हैं और अब हम लोग मिलेंगे अपने नेक्स्ट trading सेशन में। कोई अच्छा सा स्टॉक होगा तो अपने ग्रुप में जरूर हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे उसको। Thanks and we will meet again.